हेलो एवरीवन, मैं हूं Dr Sapna Sharma. आज हम बात करेंगे एक ऐसे टॉपिक पर जिससे लाखों लोग अफेक्टेड हैं, मसूढ़ों की बीमारी। मसूढ़े यानी गम्स बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हमारी ओरल हेल्थ मेंटेन करने में। जब gums healthy नहीं होते तो बहुत डिस्कम्फर्ट एंड पेन भी होता है, पर चिंता की बात नहीं है। आज हम डिस्कस करेंगे गम डिजीजेस, उनके कारण और उनसे बचने के घरेलू उपायों के बारे में। पहले बात करते हैं ये गम डिसीजेस होती क्यों हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट कारण है पुअर ओरल हाइजीन, यानी प्रॉपरली ब्रश और फ्लॉस ना करना। जैसे ही हम खाना खाते हैं, विद इन मिनट्स हमारे दांतों पर ये वाइट येलोइश लेयर जमा हो जाती है, जिसे प्लाक भी कहते हैं। इस प्लाक में होता क्या है? इस प्लाक के अंदर फूड डेब्रिस और बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं। अगर हमने प्रॉपरली ब्रश और फ्लॉस ना करके इस प्लाक लेयर को नहीं हटाया तो शुरुआती gum disease, जिसे जिंजीवाइटिस कहते हैं, हो जाती है। इस जिंजीवाइटिस के लक्षण क्या हैं? आपके मसूड़े रेड हो जाएंगे, थोड़ी सी swelling हो जाएगी, ब्रश करते हुए वहाँ से ब्लड निकलेगा, मसूढ़ों में से ब्लड निकलेगा, या फ्लॉस करते हुए भी ब्लीडिंग हो सकती है। बट ये जिंजीवाइटिस रिवर्सिबल डिजीज़ है, इसे हम ठीक कर सकते हैं। कैसे ठीक करेंगे? अपनी oral hygiene practice like brushing and flossing को प्रॉपरली मेंटेन करके जिंजीवाइटिस को क्योर किया जा सकता है। लेकिन अगर हमने इस प्लाक लेयर को रहने दिया, साफ नहीं किया, तो क्या होगा? तीन से चार दिनों में ये प्लाक लेयर हार्ड होकर कैलकुलस बन जाएगी। कैलकुलस में क्या होता है? कैलकुलस में और भी ज़्यादा बैक्टीरिया होते हैं और ये कैलकुलस क्या करता है, ऊपर और नीचे की तरफ, रूट सरफेस की तरफ ग्रो होता जाता है। ग्रो होगा, नंबर ऑफ बैक्टीरिया भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज होंगे और ये क्या करेंगे, धीरे धीरे आपके गम्स को लूज़ बना देंगे। इतना लूज़ बना देंगे कि गम्स और दांत के बीच में एक पॉकेट बन जाती है। उस पॉकेट में और ज़्यादा खाना फंसेगा, और ज़्यादा बैक्टीरिया आएंगे और और ज़्यादा कैलकुलस बनेगा। तो ये एक विशियस साइकिल चलती ही रहती है। इससे क्या होगा, इससे धीरे धीरे मसूढ़े नीचे जाने लगेंगे, दांतों का सपोर्ट कम हो जाएगा, वहाँ से हड्डी गलने लग जाएगी, दांत हिलने लग जाएंगे और सिवियर केस में दांत निकालना भी पड़ सकता है। इस स्टेज को पेरियोडोंटाइटिस कहते हैं। इसे आम भाषा में pyorrhea भी कहा जाता है। इसके क्या लक्षण होते हैं? मसूड़े काफ़ी ज़्यादा सूजे रहेंगे, मसूड़ों में दर्द होगा, ब्रशिंग और फ्लॉसिंग करते हुए बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होगी, मुंह से गंदी स्मेल आएगी, आपके मसूढ़े नीचे खिसक जाएंगे, दांत हिलने लग जाएंगे। आप जैसे मुंह बंद करते हैं तो अच्छे से मुंह बंद नहीं कर पाओगे, कुछ दांत आगे होंगे, अच्छे से मुंह बंद नहीं हो रहा है।
मसूड़ों की बीमारी के और क्या-क्या कारण हो सकते हैं? सबसे पहले तो हमने बात करी पुअर ओरल हाइजीन। अगर आपके दांतों के बीच में खाना फंसता है तो उससे भी गम्स प्रॉब्लम हो जाती हैं। और क्या कारण हो सकते हैं? अनहेल्दी डाइट। अगर हम खाने में बहुत ज़्यादा मीठा खाते हैं, जंक फूड खा रहे हैं, बिस्किट्स, कुकीज़, चॉकलेट्स, चिप्स, ये सब खा रहे हैं तो ये भी आपके गम्स को नुकसान पहुंचाता है। स्मोकिंग करने से भी गम डिजीजेस होती हैं। ज़्यादा स्ट्रेस लेना, टेंशन लेने से भी गम डिजीजेस होती हैं। या कुछ तरह की ऐसी दवाइयाँ होती हैं जिनको लेने से मसूड़े सूज जाते हैं। हार्मोनल चेंजेस जैसे प्रेगनेंसी और मीनोपॉज में भी गम डिजीजेस होती हैं। या जेनेटिक्स, अगर आपके माता-पिता को किसी को गम डिजीजेस रही होंगी तो आप में होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब चलते हैं वीडियो के सबसे एक्साइटिंग पार्ट की तरफ। मसूढ़ों को स्वस्थ कैसे बनाएं, कौन से घरेलू उपाय अपनाएं जिससे मसूढ़े एकदम हेल्दी बन जाएं। सबसे पहला है प्रैक्टिस गुड ओरल हाइजीन। आपको टूथब्रश दिन में दो बार ज़रूर करनी है। विद इन टू मिनट्स दांतों के सारे सरफेस पे ब्रश करना है, not more than two minutes. Floss रोज करना है। नेक्स्ट, आपको हेल्दी एंड बैलेंस्ड डाइट अपनानी है। जंक फूड कम खाना है। अपनी डाइट में विटामिन सी, सिट्रस फ्रूट्स, खट्टे फ्रूट्स, आंवला, लेमन जूस, मौसम्बी जूस, लीफी ग्रीन्स, ये सब इंक्लूड करना है। विटामिन सी हमारे गम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। इसका एक एडेड बेनिफिट भी मिलेगा आपको, आपकी स्किन में भी चमक आएगी। इसके बाद आपको स्ट्रेस रिलीविंग टेक्निक्स भी फॉलो करनी है। स्ट्रेस से हमारी इम्यूनिटी कम होती है, जिससे बॉडी की गम इन्फेक्शन से फाइट करने की शक्ति भी कम होती है। स्ट्रेस रिलीविंग टेक्निक्स जैसे कि योगा, मेडिटेशंस रेगुलरली करना है। नेक्स्ट है वार्म सॉल्ट वाटर रिंसेस। एक ग्लास हल्का गर्म पानी लेना है, उसमें दो तीन चम्मच नमक का डालना है, अच्छे से मिक्स करना है, मुंह में रखकर एक से दो मिनट उसे होल्ड करना है, अच्छे से रिंस करना है, घुमाना है माउथ में, उसके बाद स्पिट करना है। इससे मसूड़ों की सूजन बहुत कम हो जाती है। नेक्स्ट है हल्दी। हल्दी में भी बहुत ज़्यादा एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। एक चम्मच हल्दी लीजिए, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच सरसों का तेल। इसकी एक पेस्ट रेडी हो जाएगी जिसको आप अपने दांतों और गम्स पे दिन में दो बार लगा सकते हो। इससे बैक्टीरिया की ग्रोथ काफ़ी कम हो जाती है। एक ग्लास पानी में आप एक चम्मच हल्दी डालकर मिक्स कर कर उससे रिंस भी कर सकते हो, वो भी एक बहुत ही अच्छा टर्मरिक माउथ वॉश बन जाता है। अगर आपकी गम्स में बहुत ज़्यादा पेन है तो खाली हल्दी पाउडर लीजिए और उस हल्दी पाउडर को अपने मसूड़ों पर रब कर लीजिए, उससे भी आपको पेन में काफ़ी रिलीफ मिलेगा। नेक्स्ट है एलोवेरा। एलोवेरा को प्लांट ऑफ इमॉर्टेलिटी भी बोला जाता है। ये घाव को भी भर देता है, antibacterial, anti inflammatory, immunity बढ़ाता है, antioxidant properties, anti fungal, antiviral, anti cancer effects भी इसमें होते हैं। फ्रेश एलोवेरा जेल को पानी में मिलाकर एज अ माउथ वॉश भी उसे यूज़ कर सकते हो। ये मसूड़ों को बहुत ही स्ट्रॉन्ग बनाता है। नेक्स्ट उपाय है तुलसी। तुलसी में भी एंटीबैक्टीरियल गुण बहुत ही ज़्यादा पाए गए हैं। तुलसी के पत्तों को क्रश कर कर उसका पेस्ट बनाकर उसे आप अपने गम्स पे लगा सकते हो, जिससे आपके gums healthy बनेंगे। नेक्स्ट उपाय है लौंग का तेल, उसे भी आप अपने गम्स पे लगा सकते हो। नेक्स्ट लहसुन। लहसुन का पेस्ट बनाकर अपने गम्स पे लगा सकते हो, जो कि बैक्टीरियाज को मारने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। फिर आप अदरक का जूस निकालकर या अदरक की पेस्ट बनाकर भी अपने गम्स पे अप्लाई कर सकते हो। नीम की पेस्ट आप अप्लाई कर सकते हो अपने गम्स पे। नीम की बाक ले लीजिए या फिर उसके पत्ते ले लो, उनका एक पेस्ट बना लो और उसको गम्स पे अप्लाई कर दो। पुदीने की पेस्ट बनाकर आप अपने गम्स पे अप्लाई कर सकते हो। ये सब देसी घरेलू उपाय करने से मसूड़े बहुत ही स्ट्रॉन्ग बनते हैं। ग्रीन टी पीने से भी मसूड़े स्ट्रॉन्ग बनते हैं, क्योंकि ग्रीन टी में एंटीऑक्सीडेंट्स बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। ये सभी घरेलू उपाय काफ़ी इफ़ेक्टिव होते हैं, बट प्रॉपर ओरल हाइजीन को नेग्लेक्ट नहीं कर सकते और रेगुलर डेंटल विजिट तो करने ही चाहिए, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको लगातार गम्स में दिक्कत है तो अपने डेंटिस्ट से जाकर ज़रूर सलाह लीजिए। आपका डेंटिस्ट आपको गुड ओरल हाइजीन मेंटेन करने की सलाह देगा, रेगुलर चेकअप्स करने के लिए बोलेंगे और अगर आपके माउथ में कैलकुलस है तो अल्ट्रासोनिक क्लीनिंग होती है और अगर रूट्स पे भी कैलकुलस है तो रूट प्लेनिंग होती है। तो स्केलिंग एंड रूट प्लेनिंग एक प्रोसीजर भी एडवाइस कर सकते हैं डॉक्टर और इसके साथ साथ एंटीबायोटिक थेरेपी के लिए भी एडवाइस देंगे। और अगर ज़रूरत हुई, अगर आपके मसूड़े बहुत ज़्यादा नीचे खिसक गए हैं तो इसे हम गम ग्राफ्टिंग प्रोसीजर्स के द्वारा, सर्जरी के द्वारा भी वापस ला सकते हैं। गम डिजीज़ेस को कभी भी नेग्लेक्ट नहीं करिए, क्योंकि ये अदर हेल्थ कंडीशन जैसे हार्ट डिजीज़ और डायबिटीज़ इन सबसे इंटरलिंक्ड होती है। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को please like, share and subscribe ज़रूर करिए। अपने कोई भी डाउट्स हैं तो कमेंट में लिखकर आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you so much.